Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं application of integral miscellaneous exercise का क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं क्या है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, find the area bounded by the curve y equal to sine x between x equal to zero and x equal to two pi. उसने क्या कहा है, हमें area bounded by the curve find out करना है। कर्व की इक्वेशन दे दी y equal to sine x और हमें कहां से कहां तक x equal to zero से लेकर टू पाई तक का एरिया निकालना है। अब ध्यान से देखो बच्चों, इसका ग्राफ कैसे बनेगा। ये एक्स एक्सिस हो गई हमारी, ये वाई एक्सिस हो गई, ठीक है। ये हमारा जीरो हो गया, फिर हमारा क्या आता है, पाई बाय टू आता है, फिर हमारा पाई आता है, फिर थ्री पाई बाय टू आता है और फिर हमारा क्या आता है, टू पाई आता है। यहां पे हमें एंगल की फॉर्म में ये दे रखे हैं पॉइंट्स जीरो से टू पाई तक। और y equal to sine x का ग्राफ क्या होता है हमारा, कुछ इस तरीके का ग्राफ होता है। आपने क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ दोनों में सीखा होगा। तो ये ग्राफ होता है हमारा साइन का। और कोस के ग्राफ की बात करें तो हम इस तरीके से स्टार्ट होता है, सीधा 90 से स्टार्ट होता है यहां से, मतलब वन वैल्यू से। ऐसा क्यों हुआ ग्राफ, ध्यान से सुन लो। साइन जीरो, साइन जीरो पे जीरो होता है, साइन पाई बाई टू पे वन होता है, फिर साइन पाई पे फिर जीरो हो जाता है, थ्री पाई बाई टू पे माइनस वन होता है साइन, और टू पाई पे फिर जीरो हो जाता है। बन गया ग्राफ। तो हमें कौन सा एरिया निकालना है, ये वाला एरिया फाइंड आउट करके देना भाई। बात समझ में आ गई। तो पहले हम कहां से कहां तक, जीरो से लेके पाई तक इंटीग्रेशन करेंगे। Area of region equal to integration zero से लेके पाई, फंक्शन कौन सा है ये, किसका ग्राफ है, साइन एक्स का, तो साइन एक्स डी एक्स। फिर प्लस में क्या आ जाएगा मेरा, पाई से लेके टू पाई, इंटीग्रेशन पाई से लेके टू पाई, और यहां पे भी क्या आ जाएगा, साइन एक्स डी एक्स। अब हम एरिया फाइंड आउट कर रहे हैं बच्चों, ये चीज ध्यान रखनी है आपको। हमें पता है साइन एक्स का इंटीग्रेशन जो होगा वो क्या होता है, माइनस होता है, होता है या नहीं होता है, वो चीज आपको ध्यान रखनी है। तो इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। अब देखो पाई से टू पाई नीचे की तरफ है, एरिया नेगेटिव है, तो इसको हम मॉडुलस के अंदर लेके चलेंगे, ठीक है। नेगेटिव रीजन में है तो एरिया नेगेटिव तो होता नहीं, इसलिए मॉडुलस ले लिया। अब इसको इंटीग्रेट कर लो, साइन एक्स का क्या हो गया, माइनस का कोस एक्स, लिमिट कहां से कहां तक, जीरो से पाई तक बच्चों। फिर प्लस में साइन एक्स का क्या हो जाएगा, मोड ऑफ साइन एक्स और साइन एक्स का कोस एक्स, और यहां पे पाई से लेके टू पाई तक। हो गया या नहीं हो गया। अब लिमिट पुट कर लेते हैं यहाँ पे, पहले अपर लिमिट फिर लोअर लिमिट। पहले हम पाई पुट करेंगे तो क्या हो गया, माइनस का कोस पाई, फिर माइनस में माइनस माइनस प्लस हो जाएगा कोस ऑफ जीरो, फिर प्लस का साइन है यहाँ पे, यहाँ पे क्या आ जाएगा, mod of minus cos x है तो यहाँ पे क्या हो गया, माइनस का कोस ऑफ टू पाई, फिर minus minus plus cos of pi, इसका मोड।
सिंप्लीफाई कर लो, माइनस का cos pi, minus sine as it is, cos pi की वैल्यू होती है माइनस वन, फिर प्लस में कोस जीरो की वैल्यू होती है वन, ये तो हो गया सिंप्लीफाई, प्लस में मोड ऑफ माइनस का कोस टू पाई, इसकी वैल्यू क्या होती है माइनस कोस टू पाई, पाई की वैल्यू होती है वन, फिर प्लस में कोस पाई की वैल्यू क्या होती है माइनस वन, इसका मोड। यहां पे minus minus plus one, one और वन क्या हो गया टू, फिर प्लस में मोड ऑफ माइनस वन और माइनस वन क्या हो गया माइनस का टू, तो यहां पे क्या आ गया two plus two equal to क्या आ गया फोर, माइनस टू के मोड से बाहर क्या आ जाएगा टू आ जाएगा, तो फोर स्क्वायर यूनिट क्या आ गया मेरा एरिया। अब देखो यहां पे मॉडुलस ना लेता मैं तो मेरे पास ये एरिया क्या आता है बच्चों नेगेटिव आता है, टू माइनस टू जीरो तो नहीं करेंगे हम, यहां पे आपको क्लियरली नजर आ रहा है एरिया तो कुछ ना कुछ है ही, जीरो तो नहीं होगा, तो मैंने इसीलिए बिलो द एक्स एक्सिस जो नेगेटिव ग्राफ होगा उसको मॉडुलस लेके चल पड़ा मैं, क्योंकि वो हमेशा नेगेटिव वैल्यू देगा, हमें पता है जीरो एक्स एक्सिस से बिलो एरिया है वो नेगेटिव होगा, बट एरिया नेगेटिव कभी होता नहीं, इसलिए उसका हमने मोड लिया है। ये बात भी क्लियर हो गई होगी, समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कोई भी प्रॉब्लम लगे आप पूछिए मुझसे, मैं आपकी हेल्प करूंगा। आप भी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। Thank you students for your love and support towards your class Nexa Classes.